हेलो एवरीवन, सो स्वागत है आपका अपने YouTube channel Vinod learning hub पर। दोस्तों आज की वीडियो बीएड एस्पिरेंट्स के लिए बहुत ही इंफॉर्मेटिव रहने वाली है, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपके तीन पॉइंट क्लियर करने वाला हूं। पहला पॉइंट कि आपकी बीएड एंट्रेंस की फॉर्म कब आउट होगी और आपका एंट्रेंस कब कंडक्ट करवाया जाएगा। दूसरा इंपॉर्टेंट जो आपका कन्फ्लिक्ट था कि इस बार जो spu है क्या अपने अंडर जो उसके कॉलेज आते हैं उसका एंट्रेंस खुद कंडक्ट करवाएगा, खुद काउंसलिंग करवाएगा, वो मैं आपको यहाँ पे क्लियर कर दूंगा। थर्ड मैं आपको बताऊंगा यहाँ पे कि जो इस बार 20,000 फीस को इंक्रीज किया जा रहा है उस पर हम डिस्कस करेंगे। ठीक है दोस्तों, सबसे पहले अगर मैं बात करूँ यहाँ पे बीएड एंट्रेंस की आपकी फॉर्म कब आउट होगी, तो आपकी वो अप्रोक्सीमेटली मई के फर्स्ट वीक में जो है वो बहुत ज़्यादा चांसेस है कि आपकी फॉर्म आउट हो जाएगी। और आपका एंट्रेंस टेस्ट कब होगा उस पर मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ, उसका लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, जहां मैंने सारे एंट्रेंस बता दिए पीजी से लेकर यूजी तक कि आपके एंट्रेंस की डेट कब होगी। ठीक है, सेकंड चीज अगर यहाँ पे बात देखते हैं हम, जो आपका यहाँ पे कंफ्लिक्ट था कि इस बार क्या सरदार पटेल यूनिवर्सिटी अलग से आ, आपकी एंट्रेंस कंडक्ट करवाएगा, वो यहाँ पे आज क्लियर हो गया है। पहले आप देखो पीजी के लिए सभी प्रवेश परीक्षाएं इस बार खुद ही करवाएगा spu. जितने भी पीजी या आपके पोस्ट ग्रेजुएट कोर्सेज है उसके लिए भी spu जो है वो खुद ही परीक्षाएं करवाने वाला है, जो कि spu के अंडर आते हैं। कौन कौन से कॉलेज अंडर आते हैं वो मैं आपको प्रीवियस वीडियो में बता चुका हूँ, उस वीडियो का लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, वहाँ पे आप देख लेना कि कौन कौन से कॉलेज जो है वो spu के अंडर आते हैं, कितनी कितनी सीटें वहाँ पे अवेलेबल है। ठीक है, यहाँ आप देखो बीएड की काउंसलिंग अगर बात करें हम, बीएड की काउंसलिंग के लिए काम शुरू है ना, और ए, देखो यहाँ पे spu की ओर से पीजी के लिए प्रवेश की परीक्षाएं करवाई जाएगी और साथ ही में बीएड की काउंसलिंग इस बार स्वयं कराएगा। इसके लिए भी विश्वविद्यालय ने काम शुरू कर दिया है। बता दें कि विश्वविद्यालय के अधीन कुल्लू मंडी जिलों के 18 बीएड कॉलेज, टोटल कितने आते हैं, 18 बीएड कॉलेज जो है वो spu के अंडर आते हैं, जहां पे वो खुद काउंसलिंग करवाने वाले हैं। अगर आपको आइडिया होगा टोटल कॉलेज कितने हैं हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी में, 73 जो है वो प्राइवेट बीएड कॉलेज है, है ना, और दो आपके गवर्नमेंट बीएड कॉलेज है। और कितनी इस पे जो है सीटें हैं अलग अलग स्ट्रीम के लिए, आर्ट्स के लिए, मेडिकल के लिए, नॉन मेडिकल के लिए, कॉमर्स के लिए, उस पे मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ। गवर्नमेंट सीट कितनी है, प्राइवेट सीट कितनी है, मेरी इसमें बहुत सारी वीडियो आपको मिलने वाली है। आपने क्या करना है, Vinod Learning Hub के प्लेलिस्ट में जाना है और वहाँ पे बीएड के रिगार्डिंग प्लेलिस्ट देखनी है, वहाँ पे आपको ए टू जेड जानकारी मिलने वाली है, यानी एंट्रेंस से लेकर आपके एडमिशन तक बीच में काउंसलिंग कैसे होती है, स्कॉलरशिप कैसे होती है, फर्स्ट राउंड ऑफ काउंसलिंग है ना, ए टू जेड जानकारी आपको जो उसमें मिलने वाली, कितनी सीटें हैं, कैसे सीट फिलअप होती है, है ना, और प्रीवियस ईयर में कितनी कट ऑफ गई है, यानी 2023 में कितनी कट ऑफ गई थी, स्ट्रीम वाइज आपको सारी वीडियोस उस पर मिलने वाली है। अब देखते हैं हम यहाँ पे जो फीस के रिगार्डिंग क्या कंफ्लिक्ट था।
इधर आप यहाँ पे देख सकते हैं, विद्यार्थियों को लगा झटका, निजी कॉलेज में बीस हज़ार महंगी हो गई बीएड की पढ़ाई। ये अगर यहाँ पे देखा जाए तो सरदार पटेल यूनिवर्सिटी है, उन्होंने तो 18 निजी बीएड कॉलेज में क्लियर कर दिया है कि फीस बढ़ने वाली है। यहाँ आप इसको जो डिटेल में पढ़ सकते हैं दोस्तों कि नए सत्र से बीएड करने वाले विद्यार्थियों को बढ़ी हुई फीस। पहले कितनी फीस थी मैं इधर आपको बताता हूँ। टोटल फीस पहले कितनी थी आपकी, जो दोस्तों पहले फीस थी वो थी अठानवे हज़ार दस रुपये टोटल फीस थी दोनों सत्र की, है ना, दो साल की आपकी ये फीस थी। फिर अगर हम यहाँ पे देखें तो उसके बाद उसमें क्या होता था आपको जो फर्स्ट ईयर में आपको वो देनी होती थी forty nine thousand, forty nine thousand के अराउंड जो आपको फीस देनी होती थी, forty nine nine thousand five hundred fifteen आपको जो फीस देनी होती थी फर्स्ट ईयर में, और सेकंड ईयर में आपको अड़तालीस हज़ार चार सौ उनचास देनी होती थी। बट अब क्या होगा, दो साल में आपकी टोटल फीस कितनी हो जाएगी, एक लाख सत्रह हज़ार नौ सौ चालीस रुपये, जिसमें से आपको फर्स्ट ईयर में उनसठ हज़ार चार सौ छियासी देनी होगी, सेकेंड ईयर में अट्ठावन हज़ार चार सौ चौवन देनी होगी। ये फीस एसपीयू में लागू कर दी गई है और एचपीयू में भी ये जो है अभी अधिसूचना आ, आ गई है, यानी एचपीयू के अंदर जितने बीएड कॉलेज आएंगे वहाँ भी ये फीस में बढ़ोतरी की जा सकेगी। अब दोस्तों क्या होगा, अगर वैसे अभी इसका बहुत सारा विरोध किया जा रहा है, बट अगर ये फाइनल हो गया ना कि ये फीस बढ़ गई है, तो क्या होगा, मैक्सिमम बच्चे आउट ऑफ स्टेट से बीएड करेंगे, जहाँ पे ओनली अस्सी हज़ार में फीस हो जाती है, ठीक है। और जैसे कि मैं भी खुद बीएड कराता हूँ बाहर से, अगर किसी ने ऐसा करना होगा तो मुझसे वो संपर्क कर सकते हैं। मेरा नंबर क्या है, nine eight zero five zero three two two five two, यानी अठानवे जीरो पचास बत्तीस दो सौ बावन पे आप कांटेक्ट कर सकते हैं। अगर आपने बीएड इस तरह से करनी हो आउट ऑफ स्टेट से कहीं से भी, मैं आपकी बीएड करवा दूंगा। वो बीएड थ्रू आउट इंडिया आपकी एलिजिबल रहने वाली है, उसमें एलिजिबिलिटी में कोई भी इशू नहीं आने वाला है, क्योंकि हिमाचल में बहुत ज़्यादा फीस बढ़ा दी है। वैसे भी बच्चे बाहर से बीएड करते थे, बट अब तो मैक्सिमम बच्चे जो है बाहर से बीएड करने वाले हैं, ठीक है दोस्तों। सो आज की अपडेट इतनी थी। आगे आपने क्या करना है, जो बीएड एंट्रेंस की तैयारी कर रहे हो उसने चैनल को सब्सक्राइब करके रखना है, बेल आइकन को प्रेस करना है, क्योंकि जो भी अपडेट आएगी वो मैं इस चैनल के माध्यम से अपडेट करता रहूँगा, ठीक है। So this is all about today, thanks for watching, धन्यवाद।